हेलो, पिछली वीडियो में हमने if statement, if else statement के बारे में जाना। इस वीडियो में हम if else if statement के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले if else if statement की डेफिनेशन जानेंगे। तो इसकी डेफिनेशन है, ये कंडीशनल स्टेटमेंट if else का कॉम्बिनेशन है। बस फ़र्क इतना है कि if else statement को मल्टीपल बार यूज़ किया जाता है। इसके बाद और इसमें दो से ज़्यादा कंडीशन को एग्जीक्यूट करवाया जा सकता है। तो ये if else if statement की डेफिनेशन है। अब हम इसके सिंटैक्स के बारे में जानेंगे। इसके बाद if else if का सिंटैक्स है। इफ़ यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है। इसके बाद curly braces open, code to be executed if this condition is true. अगर ये पहली स्टेटमेंट सही हो जाती है तो आगे वाली स्टेटमेंट को ये चेक नहीं करेगा। अगर ये पहले वाली स्टेटमेंट सही नहीं होती है तो ये दूसरी स्टेटमेंट को चेक करेगा। तो यहाँ पे करली ब्रेसेस को क्लोज करेंगे, इसके बाद लिखेंगे एल्स if, इसके बाद कंडीशन सेकंड यहाँ पे लगाएंगे curly braces open, code to be executed if this condition is true. अगर ये सेकंड वाली सही हो जाती है तो आगे ये चेक नहीं करेगा। अगर ये सेकंड वाली भी सही नहीं होती है तो अगली स्टेटमेंट को चेक करेगा। एल्स if condition यहाँ पे मल्टीपल बार यूज़ हो सकती है। इसके बाद हम लास्ट में लगाएंगे एल्स। एल्स के बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस को ओपन करेंगे, code to be executed if all condition is false. अगर ये सभी कंडीशन ऊपर वाली फॉल्स होती है तो ये वाली स्टेटमेंट एग्जीक्यूट करेगी। इसके बाद करली ब्रेसेस को क्लोज करेंगे। तो ये if else if का सिंटैक्स है। इसको हम प्रोग्राम के जरिए समझेंगे। इसके बाद ये if else if statement का प्रोग्राम है। यहाँ पे प्रोग्राम है write a program in PHP to demonstrate the use of if else if statement. ये हमने यहाँ पे नोटपैड ओपन किया और यहाँ पे ये प्रोग्राम लिखा हुआ है if else if का। तो यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा हुआ है डॉक टाइप HTML, इसके नीचे लिखा हुआ है HTML, इसके नीचे बॉडी, इसके नीचे एच वन हेडिंग, यहाँ पे सबसे बड़ा जो हेडिंग होता है वो यहाँ पे स्टार्ट किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे PHP को शुरू किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे variable x is equal to fifteen, यहाँ पे वैल्यू भरी हुई है। इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है if variable x is equal to ten, यहाँ पे ये कंडीशन लगाई हुई है। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस को ओपन किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे नीचे स्टेटमेंट लिखी हुई है इसकी, echo x is equal to ten, ये यहाँ पे स्टेटमेंट लिखी हुई है। इसके बाद यहाँ पे सेमी कोलन और इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस को क्लोज किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे एज इफ़, इसके बाद यहाँ पे कंडीशन लगाई हुई है सेकंड, यहाँ पे variable x is equal to fifteen ये लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस को ओपन किया हुआ है, फिर यहाँ पे स्टेटमेंट सेकंड लिखी हुई है echo x is equal to fifteen, यहाँ पे फिफ्टीन लिखा हुआ है। इसके बाद यहाँ पे सेमीकोलन, इसके बाद करली ब्रेसेस को क्लोज किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है एल्स if, else if लिखने के बाद यहाँ पे variable x is equal to twenty, इसके बाद यहाँ पे करली ब्रेसेस ओपन, इसके बाद ये नीचे लिखा हुआ है echo x is equal to twenty, यहाँ पे x is equal to twenty लिखा हुआ है। इसके बाद करली ब्रेसेस इसको क्लोज किया हुआ है, php को क्लोज किया हुआ है, एच वन को क्लोज किया हुआ है, बॉडी को क्लोज किया हुआ है और एच टी एम एल को क्लोज किया हुआ है। तो ये यहाँ पे if else if इसका प्रोग्राम किया हुआ है। इसके बाद यहाँ पे फाइल को सेव करेंगे, यहाँ पे फाइल पे जाएंगे, सेव एज पे जाएंगे, सी ड्राइव पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद बाम सिक्सटी फोर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डब्ल्यू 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 फोल्डर इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पे ये एक फोल्डर है प्रोजेक्ट, यहाँ पे हमने फाइल को सेव करना है तो प्रोजेक्ट फोल्डर इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया तो इस प्रोजेक्ट फोल्डर में हमने फाइल नेम देना है, तो यहाँ पे हम फाइल नेम देंगे बी एन, ये बी एन फाइल नेम दिया। इसके बाद यहाँ पे एक्सटेंशन लगाएंगे php की, तो इसकी एक्सटेंशन होती है डॉट php, ये एक्सटेंशन लगाई। एक्सटेंशन लगाने के बाद यहाँ पे हम सेव पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हम इसको मिनिमाइज़ करेंगे, ये बाम सर्वर इसको ओपन करेंगे। ये बाम सर्वर हमने यहाँ पे ओपन किया है, ये ओपन हो रहा है। और यहाँ पे ये देखो टास्क बार में पहले रेड में आया, उसके बाद ऑरेंज पे, यहाँ पे ग्रीन में हो गया है। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे लोकल होस्ट यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो लोकल होस्ट पे क्लिक करने के बाद ये विंडो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पे ये सबसे ऊपर यहाँ पे लोकल होस्ट, तो इसके बाद लोकल होस्ट लिखने के बाद फॉरवर्ड स्लैश ये लगाएंगे। इसके बाद फोल्डर नेम लिखेंगे, फोल्डर नेम हमने प्रोजेक्ट दिया था, ये प्रोजेक्ट लिखा। इसके बाद फिर फॉरवर्ड स्लैश लगाएंगे। इसके बाद प्रोजेक्ट फोल्डर में हमने फाइल नेम क्या दिया था, वो दिया था बी एन, ये बी एन फाइल नेम दिया। इसके बाद डॉट php, ये डॉट php लिखा है। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये variable x is equal to fifteen लिखा हुआ है। तो x is equal to fifteen यहाँ पे लिखा हुआ है, तो यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगी, तो ये देखो यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे एग्जीक्यूट नहीं कर रही है, तो ये यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे एग्जीक्यूट कर रही है। ये देखो यहाँ पे x is equal to fifteen, तो x is equal to fifteen यहाँ पे आ गया।
अगर हम यहाँ पे ये वैल्यू चेंज करेंगे, सपोज करो यहाँ पे हमने ये किया ट्वेंटी, ट्वेंटी भरने के बाद फिर हम इसको सेव करेंगे। ये देखो फाइल पे गए और यहाँ पे सेव पे क्लिक किया, सेव कर दी। सेव करने के बाद जब हम इसको रिफ़्रेश करेंगे यहाँ पे, तो ये जो ट्वेंटी है ये कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगी, ये ये देखो echo x is equal to twenty, यहाँ पे ट्वेंटी है, x is equal to twenty, तो यहाँ पे ये आ जाएगी। ये देखो इसको रन करके देखते हैं, यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे, ये रिफ़्रेश किया तो ये देखो x is equal to twenty यहाँ पे आ गया। अगर हम यहाँ पे वैल्यू चेंज करेंगे, जैसे यहाँ पे हमने किया टेन, ये टेन किया, टेन करने के बाद फिर हम इसको सेव करेंगे, ये सेव पे क्लिक किया, यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पे ये देखो फर्स्ट स्टेटमेंट यहाँ पे एग्जीक्यूट करेगी x is equal to ten, क्योंकि यहाँ पे टेन भरा हुआ है। ये देखो यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया तो रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो x is equal to ten, तो ये यहाँ पे आ गया। इसके बाद सपोज करो यहाँ पे वेरिएबल इज इक्वल टू यहाँ पे टेन भरा हुआ है, सपोज करो यहाँ पे हम कोई और वैल्यू भरते हैं जो कि यहाँ पे कंडीशन पे नहीं है, जैसे ये देखो टेन है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी है, ये तो यहाँ पे कंडीशनें लगाई हुई हैं। अगर इसके अलावा कोई और वैल्यू यहाँ पे भरेंगे तो यहाँ पे कुछ भी शो नहीं करेगा। ये देखो इसको करके देखते हैं, यहाँ पे ये टेन इसको मिटाया, मिटाने के बाद यहाँ पे लिखेंगे ट्वेंटी फाइव, ये ट्वेंटी फाइव लिखा, ट्वेंटी फाइव तो ये कंडीशन पे यहाँ पे कहीं भी नहीं है। ये देखो यहाँ पे जितनी भी कंडीशनें लगी हुई हैं यहाँ पे नहीं है, तो इसका मतलब ये होगा कि यहाँ पे ये ब्लैंक आएगा। ये देखो फिर इसको सेव करते हैं, ये सेव पे क्लिक किया, सेव पे क्लिक करने के बाद जब हम यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे तो यहाँ पे कुछ भी नहीं आएगा। ये देखो यहाँ पे इसको रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश करने के बाद ये देखो यहाँ पे कुछ भी शो नहीं कर रहा है। इसके बाद हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे ब्लैंक की जगह कुछ यहाँ पे शो हो। अगर ये सभी कंडीशन फॉल्स हो जाती हैं ऊपर वाली, तो यहाँ पे हमें कुछ शो हो, तो यहाँ पे लास्ट में हम क्या लिखेंगे, एल्स। तो यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे एल्स। ये एल्स लिखा, एल्स लिखने के बाद यहाँ पे इसको सारे को कॉपी करेंगे। ये देखो सारा कॉपी किया, ये कॉपी पे क्लिक किया, कॉपी किया, इसके बाद यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। ये देखो पेस्ट कर दिया। पेस्ट करने के बाद हम इसको मिटाएंगे, ये मिटा दिया। इको में हम लिखेंगे नॉट वैलिड नंबर। ये हमने लास्ट में एल्स लिखा और यहाँ पे स्टेटमेंट लिख दी। अगर ये सभी कंडीशन फॉल्स हो जाती हैं तो ये कंडीशन यहाँ पे आएगी। तो इसको चेक करते हैं, यहाँ पे इसको सेव करते हैं। ये सेव पे क्लिक किया, सेव करने के बाद यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे। अगर ये सभी कंडीशन फॉल्स होती है तो एल्स ये लास्ट वाली स्टेटमेंट ये एग्जीक्यूट करेगी। तो यहाँ पे आ गया नॉट वैलिड नंबर।
तो इस तरह से if else if statement काम करती है। तो इस वीडियो में हमने if else if statement के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।